Hello friends, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel programming with विशाल Friends, आज के वीडियो में हम लोग बहुत ही एक important topic के बारे में discuss करने जा रहे हैं जो कि आपकी website के लिए, especially अगर मैं आपको dynamic website की बात करूँ और एक अच्छी user friendly, अच्छे user experience की बात करूँ उसमें आपका ज़रूरत होती है जो की चीज़ है Ajax So, आज के वीडियो में हम जो चीज़ discuss करने वाले हों वो यह है What is Ajax? Types of Ajax, Ajax कितने तरीके का होता है, Ajax की disadvantages क्या है और Ajax के कुछ example हम यहाँ पे देखेंगे So, यहाँ पे सबसे पहले हम चलते हैं कि What is Ajax? So, Ajax stand for asynchronous JavaScript and XML So, यहाँ पे जो Ajax का full form होता है, वो होता है asynchronous JavaScript and XML Ajax is a user experience So, friends, देखें क्या है कि आज की date में, 2019 में हम अभी So, आज की date में जो website है, वो एक website बनाना important नहीं है हमारे लिए important है, एक अच्छे user experience के साथ website को बनाना आपने अगर एक website बनाई और वो user friendly नहीं है उसमें user experience जो है, वो अच्छा नहीं है तो क्या होगा जो आपके visitor है या फिर जो आपके user है, वो वापस चले जाएंगे वो दुबारा आपकी website पे नहीं आएंगे तो यहाँ पे अच्छे user experience की जब मैं बात करूँ तो आपके पास अगर आप example की बात करें तो आप facebook देख सकते हैं देखे क्या होता है, facebook में जब भी आप कोई post देखते हैं तो आपको post के साथ एक like करने का option मिलता है अब देखे, जैसी आप like पे click करते हैं तो क्या होता है? क्या आपका page reload हो जाता है? अप आप assume करिए कि आप facebook पे हैं और आपने आपका जो wall है वहाँ पे आप scroll करते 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 नीचे आए और आपने एक page के like पे click किया अब क्या होगा जैसी आपने आपके page पे like पे click किया तो आपका like तो बढ़ गया और आपका page reload हो गया अब होगा क्या reload होने के बाद तो आपको खुद नहीं पता चलेगा आप कहाँ पे थे तो वहाँ पे alternate आजाता है एक तरीके से Ajax जैसी आप Ajax के थ्रू like के बटन पे click करते हैं तो क्या होता है आप वहीं रहते हैं बस आपका like का जो count है वो बढ़ जाता है तो क्या होता है यहाँ पे Ajax की help से आप server के साथ communicate करते हैं without page reload आपका page reload नहीं होता और आप server के साथ communicate भी कर पाते हैं तो इस चीज़ के लिए हम लोग Ajax का use करते हैं अगर आप बात करें types of Ajax की कितने तरीके का Ajax होता है तो Ajax दो तरीके का होता है asynchronous Ajax और synchronous Ajax asynchronous Ajax basically आपको यह बोलता है कि मैं किसी पे भी dependent नहीं हूँ जब आप asynchronous Ajax को call करते हैं तो अगर आपने दो चीज़ें बनाई हैं अब आप let's say इसको example आप मानके चलिए कि आप एक दुकान पे गए वो दुकान पे आपको समान लेने गए अब देखे जब आप किसी दुकान पे समान लेने जाते हैं तो क्या होता है कि आपसे पहले भी वहाँ पे कोई customer खड़ा हुआ हो तो इस case में दो scenario हो सकते हैं पहला तो यह हो सकता है कि आपको उनका आपको wait करना पड़ेगा जब तक जो पहले से लोग आये हुए हैं वो अपना समान लेने लेते सेकंड चीज क्या है कि जो shopkeeper है वो आपके साथ भी communicate कर दा है और उनके साथ भी communicate कर दा है तो यहाँ पे जो asynchronous ejects है यह वही है कि shopkeeper आपके साथ भी communicate कर दा है और दूसरों के साथ भी communicate कर दा है synchronous ejects क्या बोलता है अभी मैं आपको example भी इसका बताऊँगा, वहाँ पे आपका जो डाउट है वो clear हो जाएगा, disadvantages क्या है Ajax की, so दीके friends क्या होता है, मैंने आपको क्या बोला कि आपका Ajax सीकेज में page reload नहीं होता, जब आपका page reload नहीं होगा, तो आपके URLs नहीं बनेंगे, जब आपके URLs नहीं बनेंगे, तो ये SEO के case में कई बार एक disadvantages हो जाती है, excessive जादा Ajax को यूज करना, Ajax की अगर example की बात करें, तो मैंने अभी आपको Facebook का example दिया है, इसके इलावा country, state, city एक drop-down है, वो भी आपके सामने example है, देखें क्या मतलब हुआ यहाँ पर, कि यह country है, आप जब country को select करते हैं, तो उसके correspondence state आ जाएंगी, state को select करेंगे, तो उसके correspondence city आ जाएंगी, दोनों case में क्या होगा, जो आपका page है, वो reload नहीं होगा, सो यहाँ पर मैं आपको यह बताना चाहरा हूँ, सो friends, अभी हमें काम करते हैं, अभी हम लोग practical में चलते हैं, और थोड़ा सा इसको समझते हैं यहाँ पर, सो friends, मैंने already यहाँ पर एक PHP का file बना लिया हुआ है, अभी friends, Ajax को use करने के दो तरीके हैं, या तो आप traditional Ajax JavaScript है, उसको use करें, या फिर आप jQuery को भी use कर सकते हैं, Ajax के लिए, सो मैं आपको यहाँ पर jQuery के तुरू Ajax को use करने के बारे हैं बता रहा हूँ, सो उसके लिए हमें पहले jQuery को include करना पड़ेगा, तो मैं उसके लिए लिख देता हूँ, jQuery CDN, हम एक CDN link उठा लेते हैं jQuery का, यहाँ से मैं minified ले लेता हूँ jQuery, और इससे बंद कर देते हैं, और यह जो code है हमारा, इसको हम हटा देते हैं, इसकी हमें कोई जरूवत नहीं है, So friends, आपके सामने यहाँ पर jQuery को हमने include कर आ लिए, अभी देखिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक hyperlink बना लेते हैं, यहाँ पर एक hyperlink बना लिए और इस पर हमने कर दिया, click here, AHRIF में मैंने यहाँ यहाँ पर javascript void zero डाल दिया, javascript void zero का देखिए मतलब क्या होता है, javascript void zero का मतलब हम यह बताना चाहते हैं, कि यहाँ पर हमें link जैसा effect मिले, लेकिन click करने पर यह कहीं redirect ना हो, और यहाँ पर एक on click event बना लेते हैं, let's say click here, अभी friends क्या करते हैं, हम यहाँ पर एक script बना लेते हैं, और यहाँ पर हम एक function बना लेते हैं, और यहाँ पर alert करके देख लेते हैं, कि यह function हमारा बराबर चल रहा है, कि नहीं चल रहा है, परफेक्ट चल रहा है, अभी हमारा ये काम है कि जब आप ये click here पे click करें, तो एक दूसरा हमने कोई PHP का page बनाएंगे यहाँ पे, उस page का हमें data retrieve करना है, सो लेट से हमने यहाँ पे get.php बना लिया, और यहाँ पे हमने रिख दिया, echo, hello, अब यहाँ से हमें हमारे get.php के page को call करना है, without page reload करें, सो उसके लिए हम लिखेंगे jquery.ajax यहाँ पे, और यहाँ पे कुछ parameters पास करेंगे, सो यहाँ पे हम Ajax को call करा रहे हैं, call कराने के लिए सबसे पहले हमें देना पड़ेगा URL, मतलब Ajax के through किस page को hit करना है, तो हमने बोला get.php को hit करना है, इस page से अगर दूसरे page पे कोई data लेके जाना है, तो वो कौन से method से लेके जाना है, हमने बोला post से लेके जाना है, जब success होगा, मतलब जब get.php जो है हमें, जब यह call हो जाएगा, और get.php कोई data भेजएगा, तो हमने यहाँ बोला, वो result नाम के हमारे एक variable के अंदर डालते ना, अब एक काम करते हैं, यहाँ पे alert करके देखते हैं, हलो आगया, अब देखिए, हलो खहां से आ रहा है, यह हमारा यहाँ से आ रहा है, और अगर आप देखें, क्या हो रहा है, यहाँ पे inspect element करते हैं, और network पे चलते हैं, तो देखिए, जैसे ही आपने click here पे click किया, तो यह get.php को इसने hit किया, और यहाँ से यह दिखा रहा है, यह get.php के पास गया, और get.php ने इसे hello return किया, so यह देखिए, तरीका है, एक page से दूसरे page को call करने का without page को reload करें, अब अगर आपको यह page से दूसरे page पे, जो get.php है, वहाँ पे कोई data भेजना है, let's say example, हम यहाँ पे text box बना लेते हैं, और इसका एक नाम ले लेते हैं, num1 और यहाँ से हम यह num1 की value ले लेते हैं, num1 is equal to jQuery, यहाँ पे हमने बोल दिया num1.value, अब यह जो num1 आया, इसको हम कहाँ पास कर, किसके पास बेज़ेंगे, get.php के पास, उसके लिए हमें यहाँ पे एक variable लेना पड़ेगा, और यहाँ से communicate करना पड़ेगा, अब यह जो data से get dot php के पास जाएगा, num1 को लेखें, अब अगर आप यहाँ पे जाएं और यहाँ पे लिख दें, print underscore r dollar underscore post, क्योंकि आपने जो data है, वो post के थ्रूपे जाए, इसको हम अगर भेजें है, और click here करें, तो देखें क्या हुआ, num1 को कुछ ही undefined मिला, यह क्यों मिला, num1, एक सेक undefined, हमने बोला num1.well, actually यह ID होनी चाहिए थी, name नहीं होना चाहिए था, reload कर लेते हैं, hey, click here, देखें, num1 के अंदर hey आगे, अगर आप यहाँ जाएं, console में जाएं, तो देखें, आपको क्या मिला, यहाँ पे आपको मिला कि, एक data transfer हुआ है, num1, जिसकी value hey है, वो जा रही है get.php के पास, और get.php ने यह चीज रिटन की है, अब देखिए, अगर आप यहाँ जाएं, और अगर आप echo करा दें, num1 plus 20, reload कर दें इस page को, तो देखें क्या है, अगर मैंने यहाँ पे 10 डाला, तो यह आपको addition करके देदेगा, ठेटी का, अब यह जो 30 का आपको addition करके दे यह कहां से आ रहा है, आपके server site से execute हो के आ रहा है, अब अगर यही चीज को आप जो normal तरीका है, php का करते तो क्या होता, आपको पहले form को submit करना पड़ता, आपका page reload होता, उसके बाद जाके आपको यह result आता, अब आप assume करिए कि यह आपका एक web page है, जहाँ पे बहुत सार images हैं, और उसके बीच में यह form है, तो क्या होगा, जब आपका page reload होगा, वो images भी reload होगा, अब images reload होगी, तो हलके हलके वो page reload होगा, तो क्या होगा, user का experience है, वो यहाँ पे खराब हो जाएगा, तो friends, यह basically तरीका होता है, आपका Ajax में एक page से दूसरे page पे data ले जाने का, अब यह हम second चीज़ पे आ जाते हैं, जो मैंने आपको बताया था, synchronous और asynchronous JavaScript की चीज़, so उसके लिए काम करते हैं, मैं एक और दूसरी file यहाँ पे बना लेता हूँ, मैं यह code को कर लेता हूँ, copy और इसको save कर लेता हूँ, types underscore Ajax.php से, यह code मैं सब यहाँ पे हटा देता हूँ, value कुछ हम नहीं भेज रहे हैं, data इसको हटा देते हैं, alert कर देते हैं, और इससे get one कर देते हैं, तो let's say इसको कर देते हैं, hit one, get one, और इसे की एक copy बना लेते हैं, इसको कर देते हैं, hit two, और इसको बेज देते हैं, get two के पर, टू पे ठीक है फ्रेंट्स अभी quickly हमें काम करते हैं ये जो इसी की एक copy बना लेते हैं get1 और get1 में हम यहां पर डाल देते हैं get1 और get1 की एक और copy बना लेता हूं मैं get2 नाम से और इसको हम 2 कर देते हम इधर आ जाते हैं और ये get2 कर देते हैं. So friends, हमने क्या किया? दो Ajax के दो यहाँ पर function बनाएं. एक से हमने get1 को call किया और एक से हमने get2 को call किया. अब देखिए क्या होता है? यहाँ पर हम चलते हैं. Types Ajax में देखें क्या हुआ? जैसी आपने page को reload किया आपका get2 भी call हो गया और get1 भी call हो गया. इसको हमें काम करते हैं. यहाँ ना करके console.log में डाल देते हैं. So console.log क्या करता है? वो मैं भी आपको बताता हूँ. जब भी आप यह page को reload करेंगे. तो देखिए, यह console में आपको यहाँ पर दोनों की दोनों चीज़ आ गई. get1 भी और get2 भी. तो क्या हुआ फ्रेंट्स? यहाँ पर जब आपने इस ajax को hit किया, तो इसने क्या किया? get1 को भी call किया और get2 को भी call किया. अब हमें एक काम करते हैं. get1 में डाल देते हैं. sleep sleep एक function है जो आपकी PHP की script को रोग देता है. reload करते हैं. अब देखें क्या होगा? get2 आगया. अभी get1 में, जो get1 का file है, वो थोड़ा wait करेगा और आप आपका get1 का output भी देखें. यहाँ पर आगया. get2 भी आगया और get1 भी आगया. मैं एक बार फिर से page को call कराया. यह function भी call होगे, यह function भी call होगे. यहाँ पर get2, hit2 ने hit1 का wait नहीं किया. hit2 ने क्या बोला? मैं execute हो जाओंगा, hit1 जब उसका मन है, वो execute होगा. मेरे को hit1 से कोई फरक नहीं पड़ता. So, यह आपकी चीज आजाती है asynchronous में. जो हम लोग बात कर दे थे, कि asynchronous वेट नहीं करता या depend नहीं करता किसी भी चीज पर. अब देखिए, यहाँ पर मैंने डाला A, S, Y, N, C. और इसको कर दिया हमने false. अब देखिए, यहाँ पर क्या होगा. हमने page को reload किया. आपका console में अभी भी आ गया, get2 और उसके बाद आपका यहाँ पर get1 आ गया. इसको एक बार फिर से hit करते हैं. अब देखिए, आपका get2 भी आ गया और get2 के. यहाँ पर आपका call खतम होने के बाद, sorry यह actually call नहीं हो रहा क्योंकि यह ASC होना चाहिए था. अभी यहाँ पर आपका? अब आपका get1 call नहीं हो रहा है. देखिए, अब आपके दोनों चीज़े एक साथ call लगी. पहले आपका get1 call हुआ, फिर आपका get2 call हुआ. जब आपने asynchronous को fall कर दिया, तो यह script आपके synchronous पर बन गई. अब synchronous ने क्या बोला? कि पहले मैं hit1 को call करूँगा. जब तक मेरा hit1 का output नहीं आ जाता, मैं hit2 को call नहीं होने दूँगा. जबकि asynchronous में आपका क्या हो रहा था? कि hit1 अलग call हो रहा था, hit2 अलग call हो रहा था. Hit2 का hit1 से कोई relation नहीं था. लेकिन जैसे ही आपने उसे synchronous कर दिया, आपने asynchronous को false कर दिया, मतलब वो synchronous हो गया. उसी time पे अब hit2 का क्या बोलना है कि मैं hit1 पे dependent हूँ. जब तक hit1 complete नहीं होगा, तब तक मैं भी complete नहीं होगा. So friends, इस तरीके से आपका synchronous और asynchronous जो है एजेक्स वो चलता है. अगर मैं आप यहाँ, अगर आपसे मैं यहाँ पर और examples की बात करूँ. So friends, मैं यहाँ पर already बहुत सारे example मेरे YouTube के channel पर update कर चुका हूँ. मैं आपको one by one उनके बारे में वैसे बता देता हूँ. इसको मैं pause कर लेता हूँ. और मैं यहाँ पर search कर देता हूँ मेरे channel में जाके Ajax. तो देखिए country, state, city drop down मैंने आपको बताया था, वो है, already uploaded है आपके पास Ajax के थुरू आपको form submit करना है, वो भी है. आपको और Ajax के थुरू tap बनाने है, वो भी है. आपको record, delete करने है, animated वो है. login का script है, to do का script है, like, dislike का script है, remove करने का, add करने का, यह सारे के सारे scripts friends, मैं already मेरे channel पर update कर चुका हूँ. So, अगर आप कोई भी video Ajax के बारे में detail out में और examples के साथ देखना चाहते हैं, तो आप यह किसी भी video को देख सकते हैं. So friends, आज के video को मैं यहीं पर खतम कर दा हूँ. अगर अभी भी Ajax के बारे में आपका कोई confusion है, कोई भी doubt है, या आप कुछ और detail outs में समझना चाहते हैं मेरे से, तो उसके लिए आप comment box में अपना comment डाल दीजिए, आपका जो issue है या कोई भी आपका problem है, या आप कुछ और समझना चाहते हैं, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा कि आपको वो explain कर सकूँ, आपको वो समझा सकूँ, और साथी साथ जो हमने अभी चोटा सा एक code लिखा है Ajax के बारे में, अगर आपको download करना चाहते हैं, तो उसका link मैंने already description में दिया हुआ है, आप वहाँ से उसे download भी कर सकते हैं, Thank you